सपा और पस्पा ने जो मजबूद गटबंदन करा है उससे सभी की राजनिती आंकड़े बिगड़ गए हैं यही वो दोनों पार्टियां हैं जिनका गटबंदन बिगाड़ना बहुत मुस्किल है आज पूरे देश की नज़र गटबंदन के उपर लगी हुई है और पहाजपा अपने पूरे राजनिती तरीके लगाने लग रही है कि गटबंदन को कैसे हरा है लिकिन गटबंदन को हराने की जगए वो और मजबूत होता जा रहा है क्योंकि बसपाक और सपा दोनों के ही लोग सबक ने मजबूत है कि उनको हराना बहुत मुश्किल है और गटबंदन उत्तर प्रदेश के अंदर जो जन सहलाव है वो बहुजन समाज का सहलाव है और बहुजन समाज से सीटों को निकालना मुम्किन ही ना मुम्किन है वहीं भेनकमारी मायवती ने कहा कि बस्पा सपा सांझा रेली की शुरूआत 7 अप्रेल को देव बन्द से होगी दूसी रेली 8 अप्रेल को میरट में होगी 19 अप्रेल को बस्पा सुप्रीमो मायवती का मिनपूरी में रेली का कारिकरम है यहां से मुलाइम सिंग यादव प्रत्याक्षी हैं ऐसा हुआ दो दशक बाद की दोनों नेता एक मंच पर होंगे और मुलाइम सिंग के लिए वोट मांगेंगी बहन कुमारी मायवती ये एक अपने आप में बहुत एतिहासिक बात है कि दो पार्टियों के गटबंदन के अंदर और दूसरी पार्टी नेता उनके लिए वोट मांग रहे हैं आज पूरे यूपी के अंदर सिर्फ और सिर्फ बोल वाला है तो सपा और बस्पा का है चाहें वो चाय के दुकान हो चाहें वो फाइल स्टार फोटल हो जहां भी चर्चा है सपा और बस्पा के मजबूत गटबंदन की चर्चा है यह गटबंदन देखने के बाद लगता है कि आगामी चुनाव 2019 का बहनकुमारी मायवती की जोली में जाने वाला है और देश को एक मजबूत प्रधान मंत्री के रूप में बहनकुमारी मायवती मिलने वाली है ये थी SM News की रिपोर्ट अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही खबरों पे नजर बनाए रखना तो हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना बोले ताकि सभी लेटिस्ट खबरे बहुं सकें आप पर सबसे पहले